आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मिठाई की बिल्कुल नई रेसिपी। इस मिठाई को हम अंगूर से बनाकर तैयार करेंगे। Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, अंगूर की ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल जेली की तरह ये बनकर तैयार होती है। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है, खासकर बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है क्योंकि इसका टेक्सचर बिल्कुल जेली जैसा है। अंगूर की इतनी टेस्टी और सॉफ्ट मिठाई जो मुंह में जाते ही खुल जाए। बनाने का तरीका बहुत ज़्यादा आसान है, आप इसे झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं और बहुत ही कम चीज़ों से आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे काटने से ही आपको पता चल रहा होगा कि मिठाई कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल जेली जैसी है। दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है आपको आज की ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए बिना देरी किए जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। अंगूर की टेस्टी मिठाई बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक किलो हरे अंगूर लिए हैं। दोस्तों, ये अंगूर बिल्कुल मीठे हैं और हमने इन्हें धोकर अच्छे से साफ कर लिया है। इसके बाद हमने यहाँ पर एक मिक्सी का जार लिया है। अब हम इस जार के अंदर ये अंगूर डाल देंगे। दोस्तों, मैं अंगूर को दो बार में पीसने वाली हूँ, तो इसलिए आधे अंगूर मैंने मिक्सी के जार में डाल दिए हैं और अब हम इसमें पानी डालेंगे ताकि ये अच्छे से पिस जाए। तो यहाँ पर मैंने आधा कप पानी लिया है, इसमें से एक चौथाई कप पानी डाल देंगे और बाकी के बचे हुए अंगूर रख देंगे। इन्हें हम बाद में पीसेंगे, तो पहले इन्हें पीस लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इन्हें पीस लिया है और अंगूर का जूस तैयार हो गया है। इसके बाद हम अंगूर के जूस को छानेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल के ऊपर एक छलनी रख ली है और सारे जूस को हम इसके अंदर डाल देंगे और अब हम इसे अच्छे से छान लेंगे ताकि अंगूर का जूस और छिलके अलग हो जाए। तो बस इस तरह से आप इसे छान लीजिए और ये देखिए कितने सारे छिलके जो हैं वो स्टेनर में आ गए हैं। तो अब हम इन्हें हटा देंगे। इसके बाद बाकी के बचे हुए अंगूर को भी हम इसी तरह से पीस लेंगे और इसके अंदर भी हम एक चौथाई कप पानी डाल देंगे ताकि ये बढ़िया सा पीस जाए। तो बस इन्हें हमने पीस लिया है और यहाँ पर अंगूर का जूस तैयार हो गया है और इसे भी हम इसी तरह से छलनी में डालकर छान लेंगे ताकि अंगूर के जितने भी रेशे या फिर छिलके वगैरह है ना वो अलग हो जाएं। अंगूर का जूस हमें यहाँ पर मिल चुका है। तो चलिए अब हम इसे नाप लेते हैं कि ये कितना है। तो यहाँ पर मैंने एक मेजरिंग कप लिया है और इससे हम इसे नाप लेंगे। दोस्तों, अगर आपके पास मेजरिंग कप ना हो तो आप कोई भी कटोरी ले सकते हैं या फिर कोई भी गिलास ले सकते हैं, उससे नाप कर आप इस तरह से जूस ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो जूस हमने लिया है ये पूरे तीन कप है और थोड़ा सा एक दो चम्मच ज़्यादा है, तो टोटल तीन कप ही समझ लीजिए कि तीन कप जूस हमने यहाँ पर लिया है। अगर आपके पास जो जूस है वो तीन कप से थोड़ा सा कम है तो आप क्या कर सकते हैं, उसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर पूरे तीन कप कर सकते हैं। इसके बाद इसी कप से नापकर हमने यहाँ पर एक कप कॉर्नफ्लावर लिया है। कॉर्नफ्लावर को अंगूर के जूस के अंदर डाल देंगे और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप उसकी जगह पे अरारोट भी ले सकते हैं, वो भी आपको इसी तरह से एक कप लेना है। अब हम इसे अच्छे से गुठलियाँ ख़त्म होने तक मिक्स कर लेंगे। तो चलिए हमने इसे मिक्स कर लिया है, इसे हम साइड में रख देते हैं।
मिठाई बनाने से पहले यहाँ पर मैंने एक केक टिन लिया है, इसे हम थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। इसके अंदर हम इस मिठाई को सेट करने वाले हैं। आप मिठाई को सेट करने के लिए कोई भी बर्तन ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर केक टिन लिया है, आप स्क्वायर केक टिन भी ले सकते हैं या फिर कोई भी बर्तन ले सकते हैं जिसके अंदर भी आप मिठाई को सेट करना चाहते हैं। हमने इसे ऑयल से ग्रीस कर लिया है ताकि मिठाई जब हम उसे डीमोल्ड करेंगे तो वो आसानी से बाहर निकल आएगी। इसके बाद यहाँ पर मैंने थोड़े से खरबूजे के बीज लिए हैं, इन्हें हम केक टिन के अंदर इस तरह से डाल देंगे। इससे मिठाई जब बनकर तैयार होगी वो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। थोड़े से यहाँ पर मैंने बारीक कटे हुए पिस्ता डाल दिए हैं। मिठाई को डेकोरेट करने के लिए आप यहाँ पर थोड़े से बादाम की कतरन भी ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर केक टिन तैयार हो गया है, इसे हम साइड में रख देते हैं और मिठाई बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर एक पैन को रख लिया है और अब हम इसमें दो कप चीनी डाल देंगे। जिस कप से नापकर हमने अंगूर का जूस लिया है उसी से नापकर हमने यहाँ पर चीनी ली है। अब हम इसमें आधा कप पानी डाल देंगे, अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे और लगातार चलाते हुए हम इसे चीनी मेल्ट होने तक पका लेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि चीनी अच्छे से घुल चुकी है। तो अब हम फ्लेवर के लिए इसमें यहाँ पर केवड़ा जल ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आधा चम्मच केवड़ा जल हम इसमें डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर मिठाई में आता है। अगर आपके पास केवड़ा जल नहीं है तो आप इसकी जगह पे थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए उसके बाद हमें इसे एक मिनट के लिए और पकाना है। और अब हम चाशनी को चेक कर लेते हैं। तो देखिए थोड़ी सी चाशनी को उंगली और अंगूठे में इस तरह से चिपका कर देखेंगे और आप देख सकते हैं कि चाशनी में एक लंबा तार बन रहा है, यानी कि चाशनी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें अंगूर का ये जूस ऐड करेंगे। तो पहले आप इसे एक बार मिक्स कर लीजिए, क्योंकि कॉर्नफ्लावर जो होता है ना वो बर्तन में नीचे जाकर बैठ जाता है। और इसके बाद हम इसे थोड़ा-थोड़ा करके इस चाशनी के अंदर मिक्स करेंगे और दूसरे हाथ से हम इसे लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये बहुत जल्दी बर्तन में सेट होने लगता है। अंगूर का सारा जूस हमने चाशनी में डाल दिया है और दोस्तों अब हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। इसे कितना पकाना है वो भी मैं आपको वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाती रहूंगी। तो हम इसे लगातार चलाते हुए इसी तरह से पका रहे हैं। आपको इसे चलाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये बहुत जल्दी सेट होना शुरू हो जाता है। अब दोस्तों मिठाई का कलर भी बहुत अच्छा है, तो उसके लिए यहाँ पर मैंने आधा चम्मच पानी के अंदर एक pinch green powder food colour डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे इस मिश्रण के अंदर डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे।
अगर
अगर आपके पास लिक्विड फूड कलर है तो वो भी आप ले सकते हैं या फिर जेल फूड कलर भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो आप थोड़ी देर में ही देखेंगे कि इसमें क्रिस्टल बनना शुरू हो गए हैं, यानी कि ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो हम इसे इसी तरह से लगातार चलाते हुए पकाएंगे। दोस्तों यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो किया हुआ है, क्योंकि जब ये एक बार गाढ़ा होना शुरू होता है तो बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है, तो इसलिए आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा। बस इसे इसी तरह से चलाते हुए हम पकाते रहेंगे। और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये अच्छा गाढ़ा हो गया है, बहुत अच्छी सी शाइन इसमें आ चुकी है।
बस इसी टाइम पे हम इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। घी डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए और जैसे हम इसके अंदर घी डालते हैं ना तो दोस्तों ये पैन को छोड़ना शुरू कर देगा। जैसे हमने इसके अंदर घी डाला है और आप देख सकते हैं इसने पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है और बहुत अच्छी शाइन इसमें आ गई है और यहाँ पर ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो चुका है। तो अब हम इसमें एक चम्मच घी और ऐड करेंगे। तो बस कुछ सेकंड के लिए इसे थोड़ा सा और पका लेंगे। सिर्फ दो चम्मच घी में दोस्तों ये मिठाई बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो बस आप यहाँ पर देख सकते हैं ये अच्छा गाढ़ा हो गया है, यानी कि ये पककर बिल्कुल तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसे चेक कर लेते हैं। इसमें से थोड़ा सा मिश्रण ले लीजिए और इसे हम प्लेट में इस तरह से रख देते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। उसके बाद हम इसे चेक करेंगे, लेकिन हम इसे चलाना बिल्कुल नहीं छोड़ना है दोस्तों, हम इसे लगातार चलाते रहना है। तो चलिए ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है और अब हम इसे इस तरह से थोड़ा सा इकट्ठा करके देखेंगे और आप देख सकते हैं कि ये इकट्ठा हो रहा है, लेकिन हाथों को थोड़ा सा चिपक रहा है क्योंकि ये अभी गर्म है दोस्तों, लेकिन यहाँ पर ये तैयार हो चुका है। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और जल्दी से इस मिश्रण को हम उस केक टिन के अंदर डाल देंगे जिस केक टिन के अंदर हम इसे सेट करने वाले हैं। गरम गरम में ही आपको इसे उस बर्तन के अंदर डालना है जिस भी बर्तन के अंदर आप इस मिठाई को सेट करना चाहते हैं। ऊपर से हम इसे प्लेन कर लेंगे। इसके बाद मिठाई को सेट होने के लिए एक घंटे के लिए छोड़ दीजिए ताकि ये बढ़िया सा सेट हो जाए और ये बिल्कुल ठंडी भी हो जाएगी। उसके बाद हम इसे डीमोल्ड करेंगे। इसे सेट होने के लिए रखे हुए एक घंटा हो गया है और अगर हम इसे हाथ से इस तरह से छू कर देखते हैं तो आप देख सकते हैं हाथों को बिल्कुल भी नहीं चिपक रही है, तो मतलब अच्छे से सेट हो चुकी है। अब केक टिन के ऊपर एक प्लेट को रखिए और बस इसे उल्टा करके इस तरह से हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे और आप देख सकते हैं मिठाई बहुत ही आसानी से केक टिन से बाहर आ चुकी है और आप देख सकते हैं कि देखने में ही काफी ज्यादा सुंदर लग रही है दोस्तों। मैंने इसे राउंड केक टिन के अंदर सेट किया था और आप देख सकते हैं ना कि देखने में बिल्कुल केक जैसी भी लग रही है। तो चलिए इसके बाद हम इसके पीसेस को कट करेंगे और आप देख सकते हैं कितना आसानी से इसके पीसेस कट हो रहे हैं। मिठाई के पीसेस काटते वक्त चाकू को थोड़ा सा घी या तेल लगा सकते हैं, इसे ये बिल्कुल भी चाकू के साथ नहीं चिपकेगी। अगर मिठाई अच्छे से सेट हुई होगी तो आपको इसे काटने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं आएगी। मैं आपको एक पीस निकाल कर दिखाती हूँ कि ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट मिठाई बनकर तैयार हुई है दोस्तों। अंगूर के स्वाद वाली इस बहुत ही मज़ेदार मिठाई की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और जल्दी से जल्दी अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.